ओम शांति। सुनते हैं ट्वेल्थ मार्च 82 के अव्यक्त बाप दादा के मधुर महावाक्य। आज की अव्यक्त वाणी का टाइटल है चैतन्य पुष्पों में रंग रूप खुशबू का आधार। आज की अव्यक्त वाणी में बाप दादा ने हर एक पुष्प की कौन सी तीन बातें देखी, साथ साथ रंग रूप वाले पुष्प किसके काम आते और खुशबूदार किस काम आते। तीसरा, बाबा ने कहा मधुबन में आते हो, किसके लिए विशेष आते हो आप? आज भगवान बाप अपने चैतन्य बगीचे में वैरायटी प्रकार के फूलों को देख रहे हैं। ऐसा रूहानी बगीचा बाप दादा को भी कल्प में एक ही बार मिलता है। हम्म, तो बाबा ने कहा ऐसा रूहानी बगीचा, रूहानी खुशबूदार फूलों की रौनक किसी भी समय मिल नहीं सकती। चाहे कितना भी नामी ग्रामी बगीचा हो, लेकिन इस बगीचे के आगे वो बगीचे क्या अनुभव होंगे। यह हीरे तुल्य, वो कौड़ी तुल्य। ऐसे चैतन्य ईश्वरीय बगीचे का रूहानी पुष्प हूँ, ऐसा नशा रहता है। जैसे बाप दादा हरेक फूल के रंग रूप और खुशबू तीनों को देखते हैं, ऐसे अपने रंग रूप और खुशबू को जानते हो। रंग का आधार क्या है? फिर बाबा ने बताया ज्ञान की सब्जेक्ट। जितना जितना ज्ञान स्वरूप होंगे उतना रंग आकर्षण करने वाला होगा। जैसे स्थूल फूलों के रंग देखते हो ना, भिन्न भिन्न रंग देखते हुए कोई कोई रंग विशेष दूर से ही आकर्षित करता है। देखते ही मुख से यह महिमा जरूर निकलेगी कि कितना सुंदर फूल है। हाँ, कोई गुलाब का फूल कितना प्यारा लगता है कोई कोई, और सदा दिल होगी कि देखते रहें। ऐसे ही ज्ञान के रंग में रंगे हुए फूल कितने सुंदर लगते हैं। ऐसे ही रूप और खुशबू का भी आधार है। वो क्या? याद और दिव्य गुण मूर्त। सिर्फ रंग हो और रूप ना हो तो भी आकर्षण नहीं है। हम्म।
और रंग रूप हो लेकिन खुशबू ना हो तो भी आकर्षित नहीं करेंगे। कहा जाता है ये नकली है और ये असली है। सिर्फ रंग रूप वाले पुष्प डेकोरेशन के लिए ज़्यादा काम आते हैं, लेकिन खुशबूदार पुष्प मानव और अपने समीप रखेंगे, मानव मनुष्य अपने समीप रखेंगे। खुशबूदार पुष्प सदा ही स्वतः ही सेवा का स्वरूप हैं। तो अपने से पूछो कि मैं कौन सा पुष्प हूँ। कहाँ भी हैं लेकिन स्वतः सेवा होती रहती है, अर्थात रूहानी वायुमंडल बनाने के निमित्त बने हुए हैं। नज़दीक आने से अर्थात संपर्क में आने से खुशबू पहुंचती है, वह दूर से ही खुशबू फैलाते हो। अगर सिर्फ ज्ञान सुन लिया, योग लगाने के अभ्यासी बन गए, लेकिन ज्ञान स्वरूप व योगी जीवन वाले व प्रैक्टिकल दिव्य गुण मूर्त ना बने तो सिर्फ डेकोरेशन अर्थात प्रजा बन जाएंगे। राजा की प्रजा डेकोरेशन ही है ना। तो अल्लाह के बगीचे के पुष्प तो बन गए, लेकिन कौन से बने, यही अपनी चेकिंग करनी है। बगीचा एक है, बागवान भी एक है, लेकिन फूलों में वैरायटी है। डबल विदेशी अपने को क्या समझते हैं? राज्य अधिकारी हो व राज्य करने वालों को देखने वाले हो। आज बाप दादा बगीचे में मिलने के लिए आए हैं। सभी के मन में रूह रूहान करने का संकल्प रहता है, तो आज रूह रूहान करने के लिए आए हैं। विशेष दो ग्रुप है ना। बाप दादा को तो सभी देश विदेश दोनों तरफ के बच्चे अति प्रिय हैं। कर्नाटक वाले और डबल विदेशी भी सदा खुशी में झूलते रहते हैं। मधुबन में आते सभी मायाजीत बनने के अनुभवी बन गए हो। वाह मधुबन में भी माया आती है। मधुबन में आते ही हो मायाजीत स्थिति की अनुभूति करने के लिए।
तो यहाँ माया का वार नहीं, लेकिन माया हार खाकर जाएगी। <laughs> हाँ, कितना मधुबन तो मधुबन ही है ना, क्योंकि मधुबन में विशेष अपनी कमाई जमा करने के लिए आते हो। डबल विदेशियों को तो डबल लॉक लगा देना चाहिए। हम्म। मधुबन में आकर विशेष अपने में कौन सी विशेषताएं धारण की? तो बाबा विदेशियों से तथा कर्नाटक वालों से प्रश्न पूछ रहे थे। जैसे सहज योगी बनने की विशेषता देखी, वैसे और क्या देखा? लव भी मिला, पीस भी मिली और लाइट भी मिली, सब कुछ मिला ना। जितनी सबको प्राप्ति होगी तो प्राप्ति वाला सेवा के सिवाय रह नहीं सकता। इसलिए प्राप्ति स्वरूप सो सेवा स्वरूप स्वतः ही हो। कर्नाटक वालों ने भी वृद्धि अच्छी की है और विदेश में भी अच्छी वृद्धि हुई है। विदेश ने सेवा केंद्र और सेवाधारी भी अच्छे निकाले हैं। हम्म। बाप दादा बच्चों की हिम्मत, उमंग, उत्साह देख हर्षित होते हैं। हम्म। जितनी विदेश में बहनें गई वहाँ से ही हैंड्स इतने निकाले जो आगे उन्होंने सेंटर संभाले, चाहे रशिया, चाहे यूरोप, चाहे यूएस में, सब तरफ, चाहे देश में चाहे विदेश में सेवा का उमंग उत्साह बच्चों में देख बाप खुश होते हैं। अच्छा, जो सेवा केंद्र में रहते हैं वह सेवा में उपस्थित हैं, देश चाहे विदेश में सब अमृत वेला शक्तिशाली रखते हो। ये ग्रुप बहुत अच्छा है, लेकिन अच्छे अच्छे बच्चों को माया भी अच्छी तरह से देखती है। <laughs> हाँ, रुस्तम से रुस्तम होके लड़ेगी माया। माया को भी वे अच्छे लगते हैं, इसलिए माया जीत बनना है, क्योंकि निमित्त आत्माएं होना, इसलिए विशेष अटेंशन। निमित्त बनी हुई आत्माएं जितनी शक्तिशाली होंगी उतना वायुमंडल को शक्तिशाली बना देंगी, नहीं तो वायुमंडल कमजोर हो जाएगा, प्रॉब्लम बहुत आएंगी। शक्तिशाली वायुमंडल होने कारण स्वयं भी विघ्न विनाशक होंगे और औरों को भी विघ्न विनाशक अर्थ निमित्त बनेंगे। जैसे सूर्य खुद प्रकाश में है तो अंधकार को मिटाकर औरों को रोशनी देता और किचड़ा भस्म करता है, तो जो निमित्त बनी हुई आत्माएं हैं वे शक्ति स्वरूप विघ्न विनाशक स्थिति में स्थित रहने का अटेंशन रखो। सिर्फ स्वयं प्रति नहीं, स्टॉक भी जमा हो।
हम्म, स्टॉक भी जमा हो जो औरों को भी विघ्न विनाशक बना सको। तो यह मेजॉरिटी ग्रुप मास्टर ज्ञान सूर्य है। अभी सदा यही स्मृति स्वरूप बनकर रहना, क्या कि मैं मास्टर ज्ञान सूर्य हूं, स्वयं भी प्रकाश स्वरूप और औरों को भी अंधकार मिटाना है। अच्छा, मधुबन वाले भी बाप दादा को याद हैं, मधुबन निवासी भी ब्राह्मण परिवार की नज़रों में हैं। जब मधुबन की महिमा करते तो सामने मधुबन निवासी आते हैं। मधुबन की महिमा का तो पूरा भाषण बना हुआ है। <laughs> कितना मधुबन की महिमा करते सब, जो मधुबन की महिमा है मधुबन निवासी हर एक अनुभव करते हो ना कि हमारी महिमा है। अच्छा, ऐसे सदा सर्वविशेषता संपन्न विशेष आत्माओं को सदा स्वयं के स्वरूप द्वारा सेवा के निमित्त बने हुए सेवाधारी आत्माओं को सदा संग के रंग रूप, सदा रंग रूप और खुशबूदार फूलों को बागवान याद प्यार, बागवान का याद प्यार और नमस्ते। तो ये थी प्यारे बाबा के। फिर बाबा ने थोड़ा सा डबल विदेशियों से बाबा मिल रहे हैं। हम्म, किसी ने प्रश्न पूछा, ईश्वरीय सेवा के साथ नौकरी के लिए क्यों कहा जाता? इस प्रश्न का उत्तर देते हुए बाप दादा बोले, समय कम है और प्राप्ति करने चाहते हो सबसे ज़्यादा, इसके कारण तन भी लगे, मन लगे, धन भी लगे, इसलिए तीनों प्रकार की सर्विस करनी पड़े। थोड़े समय में आपको तीनों प्रकार का लाभ जमा होता है, क्योंकि धन की भी मार्क्स है और यह मार्क्स जमा होने के कारण नंबर आगे ले लेते हो। तो आप लोगों के फायदे के लिए कहा जाता कि अपना धन लगाना तो धन की सब्जेक्ट में भी एक का पदम मिलता है। सब तरफ से अगर एक ही समय में लाभ हो सकता है तो क्यों ना करो। बाकी जब निमित्त बनी हुई आत्माएँ देखेंगी समय ही नहीं है, इसे फुर्सत ही नहीं है, अपने खाने का भी समय नहीं मिलता, या इतना बिजी हो गए हैं, तो ऑटोमेटिकली उससे फ्री कर देंगे। <laughs> लेकिन जब तक इतने बिजी हो जाओ तब तक ये जरूरी है।
यह व्यर्थ नहीं जाता है, इसकी भी मार्क्स जमा हो रही है। बिजी हो जाएंगे तो ड्रामा ही आपको वह नौकरी करने नहीं देगा। कोई ना कोई कारण ऐसा बनेगा जो चाहो भी लेकिन कर नहीं सकेंगे। इसलिए जैसे अभी चल रहे हो उसमें ही कल्याण है। ऐसे नहीं समझो हम तो सरेंडर नहीं है। सरेंडर हो, डायरेक्शन प्रमाण कर रहे हो, अपने मन से करते हो तो सरेंडर नहीं हो। इसमें अगर अपनी मन मत चलाते हो कि नहीं मैं तो नहीं करूंगी, और ही मन मत है। इसलिए स्वयं को सदा हल्का रखो। जो निमित्त बनी हुई आत्माएं वह अगर कहती हैं तो समझो इसमें भी हमारा कल्याण है, इसमें आप निश्चिंत रहो। इसमें जो ज़्यादा सोचेंगे मेरा शायद पार्ट नहीं है, मेरे को क्यों नहीं कहा जाता है, यह फिर व्यर्थ है। समझा? अच्छा, ओम शांति। तो आज बाबा ने कितना सुंदर बताया कि हमें रंग रूप खुशबू सदा अपना ध्यान रखना है, खुशबूदार फूल बनना। ओम शांति।
और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी ज़रूर देखें।